हेलो गाइज वेलकम टू दो चैनल आज हम फाइनली यहां पे कॉम्पेरीजन करने वाले हैं दो लैप्टॉप का एक तरफ है यहां पे एसू स्टाफ गेमिंग जो की काफी बजट में परसीद लैप्टॉप है इसको बजट किंग भी माना जाता है अलकिन वही दूसरी तरफ हम बात करें यहां पे ROG series की तो यहां पे अगरी fanbase है यहां पे जो RGB light मिलती है थर्मल सा है बागी चीज़े है परफॉर्मेंस अन्बीटेवल है तो यहां पे इन दोनों का आज हम कॉम्पेरीजन करने वाले हैं और आपको बताएंगे कि आपको अगर लेना है चाहिए और आपको कम price में चाहिए तो आपको कौन सा laptop लेना चाहिए तो आज हम इसी के बागे में detail में बात करने वाले हैं तो अगर आप वीडियो को end तक दिखते हैं तो आपको बिल्कुल एचे तरीके से समझ में आ जाएगा और आप एक बेहतर decision लेपाएंगे कि आपक की वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पर हम दोस्तों बात करते हैं यहां पर बिल्ड क्वालिटी से तो दोनों ही रैप्टॉप के बिल्ड क्वालिटी है वह हाड प्लास्टिक से बनी हुई है तो आपको जो flex विल रहा है या फिर जो display bubble है वो काफी कम देखने को मिलने वा वो हलाकि काफी सालों से चलती आ रही है सेमी डिजाइन है जो अभी भी इसकी fanbase से वो कम नहीं हुई है अभी भी जो यह laptop है वो काफी ज्यादा चर्चे में रहता है डिजाइन वाइस आपकी preference हो सकती है कि आपको कौन सा डिजाइन ज्यादा पसंद आता है मुझे तो दोनों ही पसंद आते हैं नेक्स आमारे बात करते हैं यहाँ पे डिस्प्ले वाइस तो दोनों ही जो डिस्प्ले है वो अलबर अलबर सेम ही है 15.6 इंच का डिस्प्ले साइज सेम है 144 हट्स का रिफ्रेस रेट हरके यहाँ पे एक चीज की दोस्तों दिक्कत है जो कि मैं आपको बाद में बताऊंगा यहाँ पे डिस्प्ले की साइज सेम है color accuracy के अगर हम बात करें तो दोनों ही color accurate नहीं है डिस्प्ले 45% NTSC मिलता है और यहाँ पे 62.5% SRG भी आप कह सकते हैं तो अगर आपको color ज्यादा ही matter करता है किसी भी काम में तो color के लिए आप बिल्कुल यहाँ पे एक नौर कर सकते है अगर आपको gaming करनी है तो आपको मेरे हिसाथ से कोई भी दिकत नहीं होनी चाहिए क्योंकि गेम में लोग उतना color को preference नहीं देते हैं वहाँ पे fps ज्यादा होनी चाहिए स्मूथ होना चाहिए यह सारी चीज़े matter करती है तो gaming का नहीं है तो उसके बेस्ट है यहाँ पर निक्स्ट अगर हम बात रखते हैं बाकी चीजों की तो यहाँ पर रहम की बात रहे तो 8GB की RAM मिलती है तो यहाँ पर configuration थोड़ा सहिल जाता है क्योंकि 8GB की RAM मिलती है जो की 16GB RAM देनी चाहिए थी क्योंकि Ryzen 7 है और उसके साथ अर्गिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आप RAM को extend कर सकते हैं 32GB तक जो की more than enough है इससे ज्यादा मुझे नहीं रखता कि कि किसी को जूरत परेगी भी तो दोनों में ही same रख पर 8GB की RAM है DDR4 और यहां पे 512GB की SSD है जिसको हालकि मेरी हिसाब से 1 TV होनी चाहिए थी कि कोई बात नहीं है 512GB कोई बहुत ज्यादा कम नहीं है अगर आपको अलग से भी need परती है तो आप अलग से लगा सकते हैं slot तो है ही next अगर हम बाग करते हैं यहां पे performance की तो यहां पे मिलता आपको यहां पे बहुत ज्यादा पुराना है 4000 सेरीज का है 4800H जो कि आपको 5680H से भी ज्यादा अच्छा है आप वहां पे आपको 6 और 12 थ्रेड देखने को मिलते हैं यहां पे आपको 8 और 16 थ्रेड है तो यहां पे यह advantage देखने को मिल जाता है बागी performance wise बहुत ज्यादा डिफरे अगर आप इसे सेल मिलेंगे तो आपको 75-78 के करिब में भी आ जाएगा 77,000 का मिलता है तरफ गेमिंग और यहां पे आगोजी सेरीज मिलती है 83,000 का ग्राफिक्स की बात करें तो दोनों में ही RTX 3050 ग्राफिक्स है जो कि 1650 Ti से भी ज्यादा बेटर है 1660 Ti से वहां पे थोड़ के तरफ से भी आई है यहां पे FSR टेक्नोजी तुरीन सारी चीज़ों को भी यह सपोर्ट करता है तो गेम वाइस आपको दोनों में ही कोई भी दिक्कत नहीं होने वाल है अगर हम यहां पे बात करें कि यहां पे तुफ गेमिंग में मिलता है सिफ और सिफ 75 वाट का TGP जो कि उसके खर्मर्स के हिसाब से काफी सही है 95 तिलरी से ओवर टमप्रेचर नहीं जाता है एस और से नहीं जाता है तो यहां पे नेंटी वाट जाता है जो कि बहुत ही अची बात है कि यहां कि इस यहां पे राइजन ऐसे घटाप अगर आपको सीफ और सेफ यहां पर हैं तो एक बार में आपको सकते हैं जो कि आपको टुफ वार्ड ताफ गेमिंग में देखने को मिलता है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर काफी कम बैटरी देखने को मिलती है 56 वाट आवर की और 200 वाट का यहां पर अड़ेप्टर है तो गेमिंग प्रेफ्रेंस लेना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से कि आपको बैटरी बहुत ज्यादा मैटर करता है तो आप तरफ के लिए जा दोस्तों बस इतना ही था इसमें डिफ्रेंस जो कि मैंने आपको अच्छे तरीके से बता दिया है अब मुझे नहीं रहता कि आपको कोई भी डाउट हो अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं मैं आपका हमेसे आपका रिप्लाइए करता अगर आप दोस्तों हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो मतब तक के लिए गुड़ बाई